Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं कटहल की एकदम डिफरेंट रेसिपी, बहुत ही टेस्टी बनती है और अगर आप इसे एक बार खा लेंगे तो चिकन मटन खाना तो भूल ही जाएंगे। और बिना मसाला को पीसे हम बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी सब्जी ये बनती है। तो चलिए बनाते हैं। तो देखिए, kathal ki sabji बनाने के लिए कटहल इस तरह से होना चाहिए, थोड़ा सा मुलायम होगा तो बहुत ही अच्छी इसकी सब्जी बनती है। ये कटहल करीब 400 ग्राम है। तो मैंने देखिए यहाँ पे कटहल को अच्छे से छील के और इसे मैंने वॉश भी कर लिया है, क्योंकि कटहल छील के रख देने से थोड़ा सा रेड हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसको छीलने के बाद कट किया और तुरंत ही मैंने इसको धुल लिया। तो अभी देखिए मैंने इसको एक कुकर में डाल दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे करीब एक से डेढ़ गिलास पानी। और अभी हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। तो नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस चौथाई चम्मच आप यहाँ पे नमक डाल दें। और अब हम यहाँ पे करीब दो से तीन पिंच हल्दी डाल देते हैं, हल्दी पाउडर, और अच्छे से इसको हम मिला देंगे, अच्छे से मिक्स कर दें। और देखिए पानी इतना होना चाहिए, कटहल के नीचे ही पानी रहे। और अब हम इसका लिड बंद कर देंगे और अब हम इसको गैस पे रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे रख दिया है, गैस की हीट को लो टू मीडियम रखा है। और यहाँ पे एक सीटी आ गई थी, उसके बाद मैंने गैस को बंद कर दिया और ठंडा होने के बाद मैंने कुकर को खोला है। तो देखिए जो कटहल है हमारा इस तरह से थोड़ा सा बॉयल हो गया है। बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, एक ही सीटी लगानी है, उसके बाद कुकर को ठंडा होने के बाद खोलना है। तो इसे हम निकाल लेते हैं अब, और निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। और चाहें तो आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख सकते हैं ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए, क्योंकि ठंडा हो जाएगा तभी हमें अगले प्रोसेस करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने तीन चम्मच तेल डाला है और तेल को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है और अब हम एक एक पीस करके सारे पीस इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पे जो आपका कटहल है पूरी तरह से ठंडा हो जाना चाहिए। और अभी देखिए मैंने इसमें सारे पीस ऐड कर दिए हैं। अब हम यहाँ पे इसको इसी तरह से छोड़ देते हैं। तो करीब एक से डेढ़ मिनट के बाद हम इसको पलट देते हैं। और यहाँ पे आप चाहें तो आप ज़्यादा तेल इसमें डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे बहुत कम तेल में इसे फ्राई करूँगी। तो कटहल को हमें फ्राई करना है और कटहल को इस तरह से पलटते हुए बस एक एक दो दो मिनट के गैप में आप इसे पलट दें और अच्छे से ये फ्राई हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से फ्राई किया है। बहुत ज़्यादा इसको क्रिस्प नहीं करना है, बट हाँ इसमें रेड स्पॉट नज़र आए। देखिए इस तरह से ब्राउन ब्राउन स्पॉट इसमें नज़र आए, उतना ही हमें इसे फ्राई करना है। तो कटहल हमारा फ्राई हो चुका है और अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो करीब मैंने इसे पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई किया है। तो इतना ही इसे फ्राई करना है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं फ्राई करना है। और अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में।
तो देखिए मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है और यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बच गया है, देखिए इस तरह से। तो ये ऑयल हम इसी रेसिपी में यूज़ कर लेंगे। तो हमें एक कुकर लेना है और कुकर में हम ये वाला ऑयल डाल देंगे जो कढ़ाई में बच गया था, और थोड़ा ऑयल हमें और डालना है इसमें। तो करीब दो छोटा चम्मच ऑयल हम और डालेंगे। और अब हम तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और जैसे तेल हमारा थोड़ा गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे जीरा आधा छोटा चम्मच और जीरे को थोड़ा फ्राई होने देंगे। तो आप ध्यान रखें यहाँ पे जो आपका तेल है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो। तो अब देखिए खड़े मसाले देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा फूल चक्र लिया है और मैंने छः से सात काली मिर्च ली हैं और छोटा टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग, दो तेज़ पत्ते और दो मैंने ली हैं सूखी वाली लाल मिर्च। और इन सारे मसालों को हम तेल में डाल देंगे। और यहाँ पे हीट को लो रखिए क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो और ये मसाले हैं जलने नहीं चाहिए। और जब कम तेल गर्म में ये मसाले आप फ्राई करेंगे तो इससे नेचुरल ऑयल निकल के आएगा, जिनसे बहुत ही अच्छा अरोमा आता है। तो इन मसालों को आप लो हीट पे कम गर्म ऑयल में ही फ्राई करें। तो देखिए मसाले हमारे थोड़े से फ्राई हो चुके हैं। तो देखिए अब हम इसमें दूसरे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं देखिए दो प्याज, दो बड़े साइज़ के प्याज मैंने लिए हैं जिन्हें मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो ये इसमें डाल देते हैं। और अभी देखिए यहाँ पे मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली हैं, ये भी मैं इसी तरह से इसमें डाल दूँगी। और अब हम इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हीट को आप मीडियम कर सकते हैं और मीडियम हीट पे हमें प्याज को थोड़ा सा भून लेना है। तो प्याज को भी हमें ट्रांसलूसेंट होने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा इसका कलर डार्क नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से हमें प्याज को भून लेना है, बस इतना ही, इससे ज़्यादा इसे ना डार्क करें। तो अभी हम इसमें और मसाले ऐड करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच ली है कसूरी मेथी, और अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च पाउडर, जो बहुत ही अच्छा कलर देगी और ये तीखा नहीं होता है। तो अभी मैंने यहाँ पे चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर ऐड किया है और दो छोटा चम्मच हमें ऐड करना है धनिया पाउडर। साथ ही हम यहाँ पे आधा छोटा चम्मच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और इन मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आज हम बनाएंगे बिना मसाला पीसे बहुत ही टेस्टी सब्जी और बहुत ही जल्दी बन जाती है और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगेगी ये। आप इसके आगे चिकन मटन खाना भूल जाएंगे। तभी देखिए हम थोड़ा सा पानी भी इसमें ऐड करेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना और अच्छे से कुक हो सके। तो थोड़ा पानी और ऐड कर देंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी ऐड किया है और अब हम इन्हें ढक देंगे और ढक के हम इन्हें पका लेते हैं। आप चाहें तो आप कुकर की लिड बंद करके एक सीटी लगा सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने इन्हें ऐसे ही प्लेट ढक के पका लिया है। करीब दो मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे हीट को मैंने लो रखा था, तो लो हीट पे हमें मसाले को पका लेना है दो मिनट के लिए। उसके बाद हम देखिए अपने मसालों को इस तरह से स्पून से मैश कर देंगे। तो इस तरह से आप कोई स्पून ले लीजिए और उससे हमें इसे मैश कर देना है बहुत अच्छे से। तो जो भी लहसुन प्याज और भी जो मसाले थे बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इन्हें हमें लगातार इस तरह से मैश करते रहना है, बहुत अच्छे से हमें इन्हें मिक्स कर देना है। और यहाँ पे जो मसाले हमारे हैं एकदम क्रीमी बन जाएंगे।
तो आप चाहें तो आप इस तरह से करें, प्लेट ढक के पकाएं, नहीं तो आप कुकर का लिड बंद करके एक सीटी लगा सकते हैं। एक सीटी लगाने के बाद आप कुकर की लिड खोल के इस तरह से फिर से मसालों को मैश कर सकते हैं, तो भी आपके मसाले इसी तरह से बन जाएंगे। और देखिए मसाला एकदम क्रीमी हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं हमारा कटहल जो फ्राई करके रखा हुआ था। और बहुत ही अच्छी हमारी जो सब्ज़ी बनती है इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो इसे मिक्स कर देंगे। और इस सब्ज़ी को बनाने के लिए कोई भी मेहनत नहीं लगती है, ना ही मसालों को पीसने की ज़रूरत होती है। बट सब्ज़ी इतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है कि अगर आप इस तरह से एक बार बना लेंगे ना तो हमेशा आप ऐसे ही बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, पानी हमें यहाँ पे उतना ही डालना है जितनी हमें ग्रेवी रखनी है। तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला कटहल नहीं अच्छा लगता है, थोड़ा सा हल्का सा लटपटा होता है वही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमें डालना है करीब आधा कप पानी, आधा कप से थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, बट एक कप नहीं डालिएगा, बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा फिर। तो यहाँ पे हम इसमें डाल देते हैं चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला। और यहाँ पे स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक पहले भी डाला है तो ध्यान से डालें। और अच्छे से हमें इसे मिक्स कर देना है। और अब हम इसकी लीड बंद कर देंगे। और अब हमें यहाँ पे लो हीट पे एक सीटी लगानी है, एक से ज़्यादा सीटी ना लगाएं। एक सीटी लगाने के बाद जब कुकर ठंडा हो जाए तभी आप इसे खोलें। तो अभी देखिए कुकर भी हमारा ठंडा हो चुका है। वाह, कितनी टेस्टी सब्जी बनके तैयार हुई है, देख रहे हैं ना आप, बहुत ही ज़्यादा tasty delicious mouth watering recipe है। तो यहाँ पे देखिए जो इसका ऑयल है ऊपर आ चुका है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सब्जी बनी है, क्योंकि इसमें मैंने टमाटर का भी यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो आप इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं। तो टमाटर के बिना ही देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी टेम्पटिंग हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो एक बार इस kathal ki sabji को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही अच्छी लगेगी, कम मेहनत में और बहुत ही टेस्टी मसालेदार चिकन और मटन को भी फेल करती है हमारी ये kathal ki sabji. तो आप इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म और आप इसे राइस रोटी के साथ इंजॉय कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें और उसके बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही शेयर करें अपनी फैमिली और ढेर सारे फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल को भी प्रेस करें। तो चलिए इसको एंजॉय करते हैं राइस रोटी के साथ, बहुत ही टेस्टी लग रही है फ्रेंड्स। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और ये सब्ज़ी जो भी खाएगा बस आपका ही गुणगान करेगा। तो अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें। Instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Thanks for watching, bye bye.